हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है सवनिक मार गुपता है मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है आज हम लोग एक ऐसा वीडियो बनाएंगे जो एक काफी इंटरस्टिंग वीडियो गापके लिए वो होगा कि एक सिंपल एनलोग क्लॉक वो भी चलता होगा यानि पूरी तरीके से एनिमेटेड एनलोग क्लॉक चलिए हम इसको स्टार्ट करते हैं वो पाइथन में बनाएंगे हम और मैं ये वीडियो में भी थोड़ा सा लंबा होगा लेकिन आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा और लास्ट में आपकी क्लॉक होगी वो चलती हुए हम मिलेगी आपको तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करने से पहले मैं एक कोड को रण करवा के दिखा देता हूं कि ये क्लॉक कैसा होगा लास्ट में और इसकी coding मैं एक एक करके बनाऊँगा आपको ठीक है एक एक line हम मैं code करूँगा यहाँ पे आराम से आप देखेगा चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैं अपना पाईचाम open कर लेता हूँ और मैं यहाँ पे यह clock बनाया हूँ पहले तो मैं इसको पहले run करा कर दिखायता हूँ फिर हम इसकी नई के copy बनाएंगे आप देखे पहले clock कैसा है देखे यह clock विलकुल आपका जो घड़ी होता है उसी क हिसाब से चला है और इस समय हमारे computer का time जो देखे वो 3.19 मिनट हो रहा है और यह भी हमारा 3.19 मिनट ही बता रहा है तो हम ऐसा ही clock बनाएंगे तो चली start करते हैं सबसे पहले तो मैं एक file बना लेता हूँ और इस file का नाम मैं रख देता हूँ analog clock अच्छा इस बात को बनाने क के लिए हम लोग python में जो turtle होता है उसका यूज करने वाले हैं तो सबसे पहले मैं अपनी code में turtle को import कर लेता हूँ from turtle import इसके बाद मैं मुझे time model की भी जरूत पड़ेगी तो मैं time model को भी import कर लेता हूँ import time ठीक और मैं आपको एक बापता दूँ अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मैं आपसे कहूंगा कि आप मेरे चैनल को subscribe कर लिए ताकि मैं जो भी वीडियो बनाओ वो आपको पहले ही मिल जाए अब मैं काम करता हूँ एक time is dot time function को call कर लेता हूँ ठीक है यह मुझे आगे जरूत होगी तो मैं इसको call कर छोड़ देता हूँ यहाँ पर फिला अब मैं जो turtle होता है उस class का एक object बना लेता हूँ तो मैं t is equal to लिग देता हूँ turtle यह हमारी turtle class होती ही इसका मैं object बना लेता हूँ अच्छा अगर turtle को run कराना हो आपको तो आपको पता हो कि हम इसको mail loop के अंदर डाल देते हैं ताकि यह क्या हो run करता रहे infinite time तक मतलब जब तक screen on होई अब मुझे क्या करना है पहले screen बनाता हूँ याद करिए हमारे जो screen थी वो black color की थी तो मुझे एक screen class का मैं object बना लेता हूँ ठीक है और screen का मैं title सेट कर देता हूँ यह डबलू एन डॉट जो title है मैं इसको सेट कर देता हूँ क्या simple analog clock simple analog clock ठीक है और मैं इसका जो background color है वो सेट कर लेता हूँ black color ठीक है क्योंकि मैंने वहाँ पर black color ही दिखाया था आपको तो bg जो color है मैं उसमें डाल देता हूँ black ठीक अब मैं आपको भी इस code को थोड़ा सा run करा के दिखायता हूँ और इसकी जो initial size है यानि जो window की size है वो भ देता हूँ ठीक है और वो मैं ले देता हूँ 600 cross 600 ठीक है यानि 600 600 का size रहेगा आप जितना चाहों बड़ा छोटा कर सकते हो अपने हिसाब से अच्छा जो pen होगा जो उसकी मैं size उसकी speed set कर देता हूँ सबसे lowest पे ठीक है यानि t.speed ताक्यों बहुत धीमे-धीमे हमको दिखा सब कुछ lowest जो होता है वो one होता है ठीक है और जब काम खतम हो जाएगा जो मतलब पूरी coding complete हो एक तो मैं इसको zero कर दूँगा यानि fastest कर दूँगा साथ-साथ मैं काम कर देता हूँ इसकी pen size मैं ले लेता हूँ 3 आप जो चाहों ले सकते हो इससे मोटा और पतला होगा मैं दिखाना नहीं जाता हूँ तो मैं लिख दता हूँ था dot hide turtle, ठीक है, hide turtle लिख देता हूँ, अच्छा, और animation को मैं on कर देता हूँ, ठीक है, तो ये screen का animation है, उसको on करने के लिए मैं pressure function को call कर देता हूँ, ठीक, और इसमें जो value होती है, वो मैं 0 डाल देता हूँ, चलिए, अभी काम करते हैं, जरा हम run करके इतना देखते हैं, कि मेरा output कैसे आ रहा है, फिलाल, मुझे एक window मिलना चाहिए, और उसका background कलर क्या होगा, black कलर का है, अब मुझे क्या करना है, अब मुझे यहाँ पे clock का पहले dial बनाना है, ठीक है, तो इस काम को करने के लिए, मैं ये काम इसी function से कराता हूँ, ठीक है, तो मैं एक function लिख लेता हूँ def or draw underscore clock, आप इच ऐसे चाहे करा सकता है, तिरकी function से कराने का benefit होता है, मैं function को call करता हूँ, और इस में मैं जो turtle का last का object बनाया हूँ, वो इसको मैं pass कर देता हूँ, ठीक है, और यहाँ मैं लिख देता हूँ, ठीक है, जो mail loop मैं लिखा था, मैं mail loop को अभी फिलाल इसी के mail loop, ठीक है, अभी आप run करके देखे, तो अभी भी हमारा clock, अच्छा, अब मुझे इस function को क्या करना होगा, call करना होगा, तो मैं नीचे इस function को call कर लेता हूँ, draw, ताकि मेरा अभी भी ये screen बने, ठीक है, अच्छा है, यह देखे, मैं इसको call करता हूँ, और आप run करा कर द होगा, तो मैं इस T को जो मेरा टर्टल क्लास को अबजेक्ट इसको मैं पास करेता हूँ, ठीक है, अब मैं इसको run कराता हूँ, दुबारा, यहाँ पर मुझे T.Mail loop नहीं, मुझे mail loop लिखना है, देखे, यह मेरा हमारा जैसा screen चल ला था, फिर से वैसे ही चलने लगा, अब मुझे क्या करना है, इस function की coding को on करना है, मतलब पूरा complete करना है, अब complete करने के लिए सबसे पहले तो मेरा काम होगा, कि मुझे एक dial बनाना ह होगा, आप देखी पहले एक circle बनाना होगा मुझे, ठीक है, circle बनाना होगा, उसके बाद, अच्छा है, इस circle बनाना के जो concept है, यह ध्यान रखी का मैं क्या करने माला हूँ, पहले जब भी आप run कराते हैं, तो turtle हमारा, मैं इसको hide को पहले off कर देता हूँ, ताकि एको पता चले turtle हमारा है कहा, ठीक है, अच्छा, और मैं turtle का color भी set कर लेता हूँ, इसमें, तो turtle का जो color है, वो मैं ले लेता हूँ, यानि T dot, जो pen color है, ठीक है, pen color मैं ले लेता हूँ, green color का, क्योंकि black color पे green color आराम से दिखेगा, ठीक है, अब मैं इसको दिखाता हूँ, turtle कहा है, आप पहले ये देखिए, ठीक है, turtle हमारा दिखना, अब दिखने रहा है, मुझे क्या करना होगा, इसको कुछ मैं से काम करवाँगा, तो वो मुझे ये करेगा, काम क्या करवाँगा, सबसे पहले, तो मैं ये turtle generally, generally क्या हमेशा हमारे screen के center में रहता है, तो center से मुझे radius बनाना है, अब radius बनाने के लिए मैं चाहता हूँ, कि मैं पहले pen उठा लूँ, फिर मैं go to से मैं उस position पहुंचता हूँ, और वहाँ से मैं एक circle बनाना चाहता हूँ, तो मैं अभी बना के दिखाता हूँ, पहले वाँ ट.pen up call कर लेता हूँ, नहीं तो अगर pen up नहीं call करूँगा, तो यह मुझे line महाँ पर भी बनती हूँ दिखाए देगे, और फिर t.go to कर लेता हूँ, गो to कहां कर लेता हूँ, तो जो radius मना रहा हूँ, वो 0,210 पर पहले ले जाऊँगा, और वहीं से मैं एक circle draw कर दूँगा, और इस t.set heading को मैं call कर दूँगा, ताकि टर्टल का 180 डिगरी पर direction हो जाए, अब मैं t. इसको color set करने के बाद pen down कर लेता हूँ, ठीक है, यानि t. pen down करके और circle function को call कर देता हूँ, ठीक है, और मुझे circle बनाना है, तो circle जो मैं बनाऊंगा, वो मेरा circle function को call करूँगा, और इसको radius होगा, वो 210 होगा, जैसा कि मैंने इसमें पास किया था, अ फिर चाहता हूँ, यह turtle मेरा कहां चलाए, center पर चलाए, ठीक है, क्योंकि center पहले इतना run करा के देखते हैं, फिर मैं इसको center पर ले गया हूँगा, और मैं इसको दिखाता हूँ आपको, देखे, यह कुछ ऐसा हुगा, मेरा circle बहुत तेजी से बना, आपको पता नहीं चला तो आप चाहो, तो इस समय animation को भी off कर दो, फिलाल, last time मैं इसको भी on कर लूँगा, ठीक है, और run करता हूँ, तो देखे, अभी, देखे, मेरा turtle ये काम कर रहा है धी मेधी में, ठीक है, और इस तरीके से आपको थोड़ा सा पता चला हूँगा, अब मैं क्या करूँगा, यह और यानि, अब एक काम फिर से स्टार्ट करते हैं, क्या करना मुझे सेंटर पर लेकर आना है, तो सेंटर पर लेकर आने के लिए, मैं, अब मैं इसको कमेंट भी राल देता हूँ, थोड़ा सा, हम मुझे हैंड और आर्स बनाने हैं, मतलब जो घंटे की मार्किंग करना है, अब मुझे इसको सेंटर पर लाने के लिए, मैं इसको कहता हूँ, गो टू जिरो जिरो, ठीक है, जिरो, जिरो, जिरो जिरो पर एक का मतलब वो सेंटर पर आजाएगा, और जिरो कॉमा जिरो, या आप होम भी यूज कर सकते हो, फिलल मैं गो टू फंक्शन का यूज कर रहा हूँ, अब मैं टी डॉट सेट इसको 90 डिगरी सेट कर लेता हूँ, सेट हैं, ठीक है, और 90 डिगरी सेट करने क लेके बाद, अब मुझे ये काम करना है कि हर बार एक मार्किंग बनानी है, मार्किंग बनाने के लिए मैं एक छोटा सा काम करता हूँ, मैं एक लूट लिखतेटा हूँ, ठीक है, फोर एक वैरेबल ले ले लेता हूँ, झोभी अप ले सकते, इन और रventions फंक्शन को यूज कर लेता हूं और रेंज और रेंज में मैं इसको चुकि मुझे ट्राल मार्किंग मना नहीं है तो मैं ट्राल लिख देता हूं ठीक है कि रीच फंक्शन जीरो से लेके 11 तक चलेगा यहीं 12 बार यह रन करेगा ठीक है और हर बार मैं क्या करूंगा इसको टी डॉट करूँगा और कितने आफ हरूप करूँगा तो 210 मैं से में 190's को फॉरवर्ड करता हूं उसके बाद वहां फॉरवर्ड करने के बाद मैं T. pen down कर लेता हूं ठीक है pen down करने के बाद मुझे वहां पर कुछ टाइपिंग करनी है ठीक है तो टाइपिंग करने का मतलब मैं इसको वहाँ से फिर से forward कर दूंगा और t. forward कर दूंगा या अपडी लिख सकता हूं कुछ भी कर सकता हूं और या हम लिख देता हूं 20 ठीक है और इसको मैं मैं अभी को run कर आँगो तको दिक जागा एक लाइन फिर मैं इसको center पे ले क्या आँगा और यह का मुझे बार बार करना होगा तो दो अब नब कर लिता हम फिर से दुबार रुत करना है तो पैन अब करूंगा फिर इसको उसको सेंटर पर लेक्वांगा यानि गोटू अभी मैं इसको तोटल मुझे ट्राल मार्किंग करनी है और तोटर 360 का होता है एंगिल और मैं ऐसे करूंगा तो मुझे हर बार इसको 30 डिग्री पे मूव कराना होगा तो मैं टी डॉट राइट किकर देता हूँ राइट जी एसटी और 30 डिग्री ठीक अब मैं काम करता हूँ तो आपको आईडियो हो जागा कि कैसे मार्किंग हो रही हमारी क्योंकि अगर आप ये एक बार देखके संजाओ मैंने इसलिए सपुछ एनिवेशन आफ रखा है और स्पीड भी स्लोइस पर रखा है तो आपको एक दम क्लॉक बनता हुआ दिखेगा देखिए सबसे पहला मेर सब्सक्राइड आपको बिल्कुल ये नहीं देगा देखिए अब मेरा फिर सिहांगे अब देखिए अब क्या करना होगा इसके अंदर करना होगा थिक है तो अम में आपकर लेता हूँ लिए मैं इसको कॉपी करता हूँ थोड़ा सा ठीक है कुछ चीचे मची इसमें से जनुत होंगी मैं use करलोंग, ctrl c और यहाँ पर मैं दुबारा इसको paste करेता हूं ठीक है, ध्าन्य नी rak biblical channel जट करता हूं और उजे दुबारा paste करना है यहाँ पर तो मैं अथाा सब पीछे करके स्को paste करो हाँ ठीक है, सही है, नहीं सहीMic to우 नहीं है यह मेरा क्योंकि कि यह सारी की सारी चीज़े मुझे बैक चाहिए एक में कंट्रोल जट कर देता हूं मैं यह पेस्टिंग थोड़ी कर बड़ जारी है मैं एक एक कर लेता हूं अब की बात मुझे क्या करना है मिनट के लिए करना है तो मैं यहां पर लिए तो मिनट एंड सेकेंड ठीक है फिर से मुझे क्या करना होगा मैं पैन अप करूंगा ठीक है और सेंटर पर आऊंगा सेट हैदिक फिर से मुझे 90 करना होगा देख्वी सारइ काम करना होगा फिर से मुझे लूप चलाना होगा लेकिशल अपकी बार यह काम मुझे 12 बार नहीं 60 टाइम करने है क्योंकि मार्किंग इसमें 60 होगी ठीक है और फिर मैं क्या करना इसे मुझे थोड़ी से छोटी करनी है इसको तो मैं इसको 190 से नाके इसको 200 कर दोंगा 200 सेम का मुझे करना है और यह मार्किंग मुझे छोटी करनी है मिनट की तो मैं इसको 10 कर देता हूँ देखिए क्या 210 ही होना चाहिए यानि क्योंकि रेडियस से बाहर रही जाना चाहिए यह कॉंसर्प बस यहां पर ही है गो टू यहां पर और इस बार जो एंगिल होगा वो मुझे 30 नहीं सिक्स डिग्री पर मुव कर रहा ना होगा ठीक है तो मैं इसको 6 कर देखिए अब मेरा क्लॉक और मिनट दो नो बन चुका आप देखिए एक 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 करके मेरा यह बन रहा होगा इसके बाद मुझे मैं चाहूं तो इस पर नंबर में लिखेंगा कि मुझे 1 2 लिखना है देखिए यह मेरा थोड़ा अनिमेशन को स्लो करके रखा है इसलिए आपको थोड़ टाइम ले रहा है ताकि आपको पूरी तरीकी से समझ में आए ठीक है पहले यह घंटे के लिए बन रहा है फिर उसक हो रहा है मिनट और सेकेंड के लिए हर सिस्ट डिगरी पे यह काम हो रहा है तो इस तरीके से मेरा ये क्लॉक कंप्रीट अभी डाल पुरा बन जाएगा अब मुझे यहां पे एक तू मैं नंबरिंग कर देता हूं वन टू मतलब यह वन टू त्री पोर फाइब सिक्स से ले इसके बाद मैं जो नंभरिंग है वह स्टाट करता हूं तो इसके लिए मैंने तौर कैल्क्रेशन करके रखा आप थोड़़ सा यह काल कुल सीक्रीशन खुद से भी करिएगा ड्रो नंबर और सत्रीटITY कर देता हूं ठीक है इसको मैं कमेंट कर देता हूं ठीक है इसके तो वन को ड्रॉ करता हूं ठीक है वन को ड्रॉ करता हूं और मैं लिख देता हूं टी डॉट पैनप हर काम मुझे पैनप पहले करना होगा फिर टी डॉट गोटू करना होगा गोटू करता हूं 0,0 फिर मैं लिख देता हूँ t.set heading कर लेता हूँ set heading और ये काम करता हूँ 60 degree पे और उसके बाद इसको move करता हूँ move करनें forward करता हूँ ठीक है 145 degree नहीं है ये ठीक है फिर वहाँ पे t.set heading करता हूँ इसको 0 अभी मैं एक बना के दिखा दूँगा आपको फिर आप इसको आराम से आगे अपना काम कर सकते हूँ 50.fd करूँगा और 15 और यहाँ पर मुझे 1 लिखना होगा जाके तो मैं लिखने के लिए वाज़े जो फंक्चन है वो राइट यूस करना होगा 1, move इसमें false करना होगा ठीक है एक अच्छा फंक्ट दीखे मिजे तो मैं फंक्ट भी set कर देता हूँ यहाँ पर font is equal to arial ले लेता हूँ font is equal to arial ठीक है और जो font की size है वो मैं ले लेता हूँ 25 और font की style मैं ले लेता हूँ normal ठीक है और अब मैं थोड़ी सी speed को fast fast करेता हूँ हाइट टर्टल भी मैं कर देता हूँ और अपरंट करके चेक कर लेता हूँ एक बार देखिए मुझे कुछ और भी मैंने किया होगा वो मैंने नहीं किया वो कुछ error आ रहा है किया अच्छा spelling मैंने कहीं लिखा है false गलत लिखा है वो मैं चेक करता हूँ typing error है move is equal to false का F जो होगा वो capital होता है यह देखेगा ठीक है यह मैंने गलत लिए था इसने रहा नहीं कर रहा था ठीक अब देखे यह फटाक से इतना one लिख किया अमें two three four five six के लिए यह जी दोहराना होगा मुझे ठीक बस angle का फारक होगा ठीक है तो angle को आप तो आप तो आप क्लेट करिएगा मैं यही काम two के लिए करता हूँ इसा समझ जाओ यह चीज और यहां पर इसको अब यहां पर इसको काप कर सकते हो ठीक बना बना के एक कहां पर बना चाहिए इसको यह मैं आपके लिए मैं काम छोड़ देता हूँ मैं इसा समझ जाओ यह चीज और three और मैं यहां पर two कर देता हूँ बागी कोई changes नहीं करने मुझे टू के लिए भी हो गया और मैं three के लिए भी कर लेता हूँ लगे हाथ इसको आप कंट्रोल वी और यहां पर मैं लिखता हूँ थ्री यह कमेंट से आपको पता चल लाएगा कि मैंने कहां क्या क्या किया है तेकि सब कुछ है सैट हेडिंग आपको चेक करना होगा वह चेक कर लिजेगा ठीक करके मैंने यह सब बना के चेक करके मैं आपको यह चीज लिख रहा हूँ ठीक है यह 15 दिजिएगा 25 लिख दिजिएगा ठीक और यहां लिख दिजिएगा 3 और यह अच्छी बात होगी कि यह आप खुद प्राक्टिस करें कि अगर मैं यह क्याल्गुरसम बताने लगए तो और 4 पर मैं आके करता हूँ सब कुछ करने के बाद यहां पर मिझे लिखना होगा 315 यह अंगिल आपको बस थोड़ा बहुत काल्कुलेट करना होगा जो आप ग्राप पेपर पर चाहो तो कर सकते हो या थोड़ी बहुत मैतमाटिक्स लगा कि एक एक नमबर को आप बना मना कर देता हूँ यह का ठीक है फाइफ फाइफ और फाइफ के लिए मैं कर देता हूँ तो फिर मैं यहां पर सब कुछ यहीं रहेगा यह चेंज होगा फिर से 290 होगा और इसको 178 करिएगा ठीक इसमें आप 25 लिख देजिएगा और यहां 5 कर देजिएगा यह सिर्फ और सिर्फ आउटलाइन है जो आप बना रहे हैं और कुछ नहीं है इसमें कोई कोडिंग यह सिर्फ डिजानिंग कर रहा है इसके बात अपि मैं इस ग्लॉप को चलाने का काम करूंगा 6 के लिए मैं क् मुझे सिर्फ और सिर्फ चले मैं 6 के लिए यहां कोड कर लेता हूं फिर से अलग से क्योंकि टी डॉट पैनप करना है सीज़े क्योंकि 6 नीचे आता है इसलिए इसमें कम काम करना होगा यह जाना कियेगा बाकी एक एंगल पर नमबर आते हैं गो टू और करना होगा मुझे 0,0,0 और सेट हेडिंग मुझे करना होगा टी डॉट सेट हेडिंग 270 करना होगा और फॉर्वर्ट करना होगा सीज़े सीज़े टी डॉट अपडी करना होगा 190 ठीक है जब सीदे सीदे आएगा और यहां पर इस लिखना है तो मैं एक बार यह लाइन कॉपी कर लेता हूँ ठीक है कंट्रोल सी क्योंकि इसमें सिर्फ और सिर्फ एक वर्ड बदलना मुझे वह है आईप के जगा अच्छा अब देख लीजे तो देखिए यहां पर नॉर्मल रह गया नॉर्मल ठीक यह दो ब्रैकेट अब मैं एक बार रन करा करा कर दिखा दो अब तो रन करेंगे आप तो देखिए कोड हमारा सिक्स तक लिखा गया अब फिर मुझे सेवेन एट नाइन टेन यह काम करना है ठीक है तो चली जल्दी से वह भी बना लेते हैं सेवेन बनाने के लिए मुझे जो पुरानी कोडिंग थी फिर से वही कॉंसेट उठाना होगा मुझे तो मैं देखिए मैं इस फिर से सो कॉपी कर लेता हूं फाइफ वाला कंट्रोल सी कर लेता हूं और एक बार सिक्स के बाद देखे में लूप के सब कुछ अंदर लिखना है यह ध्यान रखीगा मैं इसको थोड़ा चोटा कर देता हूं और इधर बढ़ा कर लेता हूं इसलिए कॉपी प्यस्ट नहीं हुआ है सईसे नॉर्मल और यहां मैं सेवन कर लेता हूं और कुछ चीज़ें यहां पर चेंज करनी है वो है सेवन पहले कर लों कमेंट में अब आएए सेवन में इसको और सेट हेडिंग यहां ध्यान लिखेगा 180 में लिख रहा हूं ठीक है यहां एक बार प्रॉस्ट चेक कर होगे 48 48 और जहां पे 7 ठीक है एक बार रंदर के चेक कर लेते हैं तक देके 7 भी हो गया हूं इसके बाद 8,9,10 ठीक है तो मैं एक बार पूरा यह कॉपी करता ह हम पूरा चंट्रोल सी पूर मैं इसके बार हएं टैक के पेस्ट करता हूँ गुला को nest एख गोड़ा करना सीघंग में तो जल्दी से हो जाएगा गए मैं अंगल बताने लंगा तो काफी लंबा वीडियो होगा वान फाइफ जिरो ओफ फॉर्टी फाइफ कर देचे इसको यह मैं चेक कर चुका है मैं जंदिया लिकर ले रहा हूं और एट ठीक तरीके से तो यह तो एंडय लें ठीके नाएं भी ठीड़ा सीधा-सीधा आता है तो नाइन में हुं थोड़ा सब्सक्राइब से पहले मैं लिख लेता है उन्हें प्लॉटर कर देता हूं इसको और सेट इडिग से एक दे ус इसको 25 कर देता हूं और यहां मैं लिख देता हूं 9 ठीक अच्छा 10 11 12 बन नहीं वाला है मेरा प्लास्ट है 10 11 12 फिर मैं आता हूं यहां लिखता हूं 7 के बाद 9 के बाद लिखता हूं 10 और फिर से 00 सबकुछ यहां पर इतना तो काम करना ही होगा हर बार क्योंकि हर काम मुझे और जिन के रिस्पेक्ट में करना है इसलिए यह क्लॉग बनाना इजी है अगर आप और जिन के रिस्पेक्ट में नहीं करेंगे तो क्लॉग थोड़ी बन तो जाएगे ल कर देता हूं मैं वन टू जिरो वन टू जिरो वन फो फाइव यह एंगल बस आप एक नोट करके एक वार चेक कर लिए जगा चुकि मैं पूरा पता हूंगा तो बहुत टाइम लग जगा इसलिए अच्छा और इसके साथ मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप मेरी चैनल पहली बार आए हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा ताकि आगे से जब भी मैं कोई नया वीडियो बनाओं तो आपको पहली पता चल जाए है साथ हम लोगे आउनलाइन ट्रेणिंगे र्रोवाइड करते हैं तो online ट्रेनियंग या offline ट्रेनिंग हुँ दोनों प्रोवाइड करते हैं अगर आप चाहते हैं कि हमारी ट्रेणिंग से चुड़ना तो आप हमारा चो वेबसाएट है www.texregion.com उस पर जाके आप रइस्टर कर लिजेगा और वहां से आप मुझे फॉल उप करके आप चाहें तो मेरे साथ जुड़ सकते हैं और इस पूरा कोर्स कर सकते हैं जिसमें more than 150 प्लस वीडियो हैं और आप इसमें बेसिक पाइथन और जैंगो, वूट स्ट्रैप, HTML, CSS, बहुत कुछ आप सीख सकते हैं और वो भी बहुत कम टाइम में और सारे कंटेंट्स के साथ प्रक्टिकल है और कोई भी प्रॉब्लम होने पे हम आपको फूल सपोर्ट भी प्रोवाइड करते हैं चीक है अब देखिए इतने पे मैं इक बार रन करवाता हूं तो मुझे 12 कप बन चुके हैं अब मुझे बस यहां सेंटर से सुईयां बनानी है और इनको रन करवाना है तो चली स्टाट करते हैं सुई बनाने के लिए तो यानि हम जो घड़ी के सुई है वो बनाते हैं चीक है और सेंटर प्याने के लिए मैं फिर से यहां कोड़िंग लिखता हूं जो चाहें है तो長 boy मैं एच से भी बता दे रहूं ताकि आपको अगर ना पता हो तो उसका अल्टरनेट भी आप टी डॉट और गोटू सेंटर पर यह काम करने के बाद जीरो कॉमा जीरो कॉमा ठीक है इसके बार आपको क्या करना है पैन का कलर माले जहें मैं घंटे की सुई यह उसको रैड कलर से करना चाहता हूं तो पैन कलर मुझे चेंज करना है क्योंकि मैंने पैन कलर ग्रीन लिया था ठीक है तो पैन कलर मैं ले लेता हूं हम रेड कलर का ठीक और टी डॉट सेट हेडिंग जो है मैं 90 डिगरी कर लेता हूं तो यह सोरी टी डॉट सेट हैंडिंग मैं 90 डिगरी कर देता हूं ठीक है उसकी बात दीके है हमको एंगिल बनाँ पढ़ेगा एक फॉर्मुला एंगिल के लिए है सिंपल वो होगा, यहाँ पर मैं एक variable ले ले रहा हूँ, h, अभी h क्या है यह आपको पता चल जाएगा, h divided by 12, ठीक है, और into 360, सबसे पहला तो question यह h कहां से मिलेगा, तो अभी मैं इसको बनाते समय, h भी इसने pass करूँगा, ठीक है, यानि इस function को call करते से, मुझे इसे h pass करना पड़ेगा, अभी मैं h को बताता हूँ, कहां से इसकी value मिलने वाली है, बस एक मेट हुझे है, और मैं t. इसको, जो write कर दोंगा, write के लिए आप आटी भी लिख सकते हो, और इसमें जो angle के value वो आप pass कर दो, जो calculate होगा, वो pass कर देना है, और t. pen down कर दो तो आप इसको t. fd लिख देता हूँ, और 8t, ठीक है, अब question है, कि मुझे यह h की value क्या है, और कहां से मिलेगी, पहले तो मैं इसको calculate कर दोंगा, अब देखे, एक छोटी सी बात है, यह मैं चूभी काम करवा रहा हूँ, इस function को मैं call कर रहा हूँ, यह function हमीशा रम करना चा true, इसका मतलब है, यह infinite time तक चलता रहेगा, और infinite time तक यह function क्या हो रहेगा, call होता रहेगा, simple सी बात है, ऐसे यह call होता रहेगा, बात समया रहा है, अब question है, कि यह h कहां से value मिलेगी, h बराबर मैं system के time को access करने के कोशिस कर रहा हूँ, तो मैं int लिख देता हूँ, यह typecast कर ठीक है, f time के अंदर मैं देखे, percent और capital I लिखना है, r के लिए, ठीक है, और अभी minute भी चाहिए होगा, second भी चाहिए होगा, तो जायरती बात है, मैं control c, control v और control v कर लेता हूँ, और मैं यहाँ पे minute के लिए भी कर लेता हूँ, और second के लिए भी कर लेता हूँ, लेकिन minute के ल capital M लिखना होगा यहाँ पे, second के लिए मुझे capital S लिखना होगा, ठीक, और function बनाते समय मुझे h, m, s और t सारी चीज़े से पास करने पड़ेगी, ठीक है, फिल लग मैं काहां करता हूँ, यह जो function मैंने बनाया उपर, इस function में मैं यह भी चीज़े पास कर देता हूँ, h, m, s, t, अब देखिए, अभी m, s और मैंने यूज ने कैस लिए, यह हमारा color दूसा दिखा रहा है, ठीक, आईए, और आप run कर गए, एक बार चेक करिए इसको, अगर आप इसको run कर आएंगे, तो देखिए, क्या होगा, आपको कुछ दिख नहीं रहा भी, ठीक है, अभी चुकिए function पूरी तरीके जब value मिलेगी, तब दीखेगा आपको value, तो ठीक है, अब हमारा काम है, यह तो हो गया, सबसे पहला काम है, कि मुझे इसमें, r के बाद, बाकी दो, जो hands है, मतलब, second का, और minute का, यह बनाना होगा तो मैं minute का hand भी बना लेता हूँ, मैं इसी को copy कर लेता हूँ, Ctrl-C और Ctrl-V, drop, minute hand ले लेता हूँ, ठीक है, minute hand में same काम, color मैं change कर लेता हूँ, blue, ठीक, set heading वही रहेगी, अखिबाल मैं angle M से लूँगा, और चुकि, 60, ठीक है, यह calculation कर दिया, और यहाँ पर मैं इसको, fd को, 120 कर दे रहा हूँ, और second hand भी बना लेता हूँ, ठीक है, second hand के लिए मैं करता हूँ, second hand का हूँ, second T, जो sui है, वो बनाता हूँ, minute, r, और यह है हमारा second, ठीक, save चीज, color मैं पहली yellow कर देता हूँ, थोड़ा सा वीडियो लंबा हो रहा लेकर टेंसर ना लिजे आप सारी चीज़ें आपको एकदम क्लियर लिए किक लाइन मैं बता रहा हूं आपको और अभी जो भी चीज़ें हैं वो सब क्लियर जाएंगे जैसी क्लॉक कम्प्लीट होगा ठीक है और इसको दिखें जो कि 60 से क सबसे बड़ी होनी चाहिए तो 160 को कर देता हूं मैं ठीक है अब पहले इसको रन करा के देखते हैं कि क्या हो रहा है कि कुस हो भी रहा है कि नहीं देखिए हमाने दोनों घड़ी का सुई दिखना स्टार्ट हो गार देखिए इक्जैक्त तीन पश्पन अभी हो रहा है तो घड़ी को चलाना भी है बस चोटा सा दो काम करना है तो मैं एक काम करता हूं पहले इस घड़ी को चला लेता हूं ठीक है तो चलाने के लिए मुझे क्या करना हो गा मैं यहीं पे जो ग्लॉप फंक्शन है इसके बाद मैं चो टाइम.sleep function है उसको कॉल करेता हूं स्लीब function मे यानि डवलु एन डॉट अपडेट करूंगा यानि बार बार विंडू के वाज़ाता मेरा अपडेट होता रहे और रन करके चेक लिए अभी जो पाकियों बतायता हूं देखे अभी मेरा कुछ concept पूरा नहीं चला तो कोई बात नहीं है अभी हम देख लेते हैं इसमें हमको इसको एक बार रन करतना चाहिए था कुछ कोई error हाँ कुछ error आरा ठीक है किसमें यह देखे कुछ error मैंने लिख दिया कहीं गलत t.update analog clock wn.update मैंने कहीं गलत लिखा है गया एक मिनिट ब्राश चेक करता हूँ मैं sleep function ठीक है और इसको एक पार मैंचे ओ मैंने mail loop call नहीं किया mail loop मेरा उपर रहे गया यह मैंने गलती हो गई इसले एक घड़ी चलने मैं control x करता हूँ और इस में लोग को मुझे यहां लिखना होगा control ठीक है अब यह रन करिए एक बाट इसको देखिए देखिए घड़ी हमारी चलने इस्टार्ट होगे लेकिन इक प्रॉब्लम हो रहा है यह सेकंड कि इसली बार-बार बनती है दिखाए दिरे तो मुझे इसमें एक function और call करना होगा clear यानि मैं लिख देता हूँ यहां पर टी डॉट क्या clear और अब यह रिखिए रन करके चेक करें क्या हो रहा है अब घड़ी आराम से आपके चल लगी है बस मुझे यहां कुछ लिखना है टिक डिजाइन भाई और ये वो भी मैं लिख देता हूँ थाके clock पे एकदाँ सुन्दर सा दिखे तो चलिए clock की बन गए लिखना चाहते है है इसा designed भाई और यह तो मैं design भाई लिखने के लिए मुझे क्या करना होगा फिर मैं चहां coding कर रहा था होई पे चलता हूँ और टैप करके मैं लिख देता हूँ सुरे यहां पर आता हूँ और लिखता हूँ जिए मुझे लिखना है गड़ी इक दम बन चुकी है अब बस दो मेंटे का मैं पैनप कर लेता हूं फिर से और सेंटर पर चलता हूं ठीक है पैन कलर ले लेता हूं गोल्ड कलर का ठीक है खिए ब्लाक पिक गोल अच्छा दिकेगा गोल्ड और सेट हैडिक मैं कर लेता हूं टी डॉट सेट हैडिंग ले लेता हूं टू सिक्स एट फॉरवर्ड कर लेता हूं टॉट एम डी ये अब और फिर सेट हैडिंग जीरो करके मैं लिग लिए अँ अए से इडिंग और से गरता है जीरो ठीक है और T.T.T.D कर लेता हूं 5 और यहाँ जाके मैं वो लिख लेता हूं T.Right Designed by तो यह राइट वाला कोडिंग में यहाँ से काप्लिक कर लेता हूं क्योंकि बागे चीज़े यही रहेंगे मैं इसे पच्छीचे चेंज कर लूगा Ctrl V और यहाँ मैं लिख लेता हूं Designed by या मैं आपनी वैबसेट कर नाम लिख देता हूं कुछ भी आप लिख सकते हो जो चाहो लिख लो अच्छा यह तो आप इसका जो फॉन्ट है वह तो आसा छोटा कर लेना क्योंकि यह क्लॉक के बराबर दिखाऊ गए तो आच्छा नहीं दिखेगा तो इसको आप आप छोटा कर लो 25 को डाल कर लो ठीक है या इससे भी छोटा कर लेना जैसा चाहो ठीक है अब रन करो एक पार चेक करो देखेए यह हमारा www.taxygen.com भी लिख दिया इस तरीके से आज के इस वीडियो में हम लोग ने घडी बनाना से खा और एकदम सिंपल एनलोग क्लोग और व अच्छा लगाओ तो लाइक करें कोई प्राब्लम हो तो कमेंट कर सकते हैं थैंक यू फर वाचिंग इस वीडियो थैंक्स अगें